Himachal प्रदेश में तीन दिनों से हो रही बारिश ने भारी तबाही मचाई है और उसको लेकर आज मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की और इस पूरे आपदा को लेकर आज एक कमेटी भी बनाई गई है जो राजस्व मंत्री है जगत सिंह नेगी, उनकी अध्यक्षता में, उनके साथ साथ शिक्षा मंत्री rohit thakur भी और cps sanjay awasthi भी हैं। और पूरा ओवरऑल स्थिति क्या है प्रदेश की, इसी विषय पर बातचीत करेंगे। कैबिनेट मंत्री हमारे साथ हैं। सर, आपने ओवरऑल रिव्यू भी किया है, मुख्यमंत्री ने भी किया है, अभी प्रदेश की स्थिति क्या है, क्या कंट्रोल में है या अभी लग रहा है कि खतरा बरकरार है, बारिश जिस तरह से चली हुई है?
प्राकृतिक आपदाएं किसी के कंट्रोल में नहीं होती है। अब अगले घंटे तक क्या होगा ये भी कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है, परंतु मौसम विभाग की तरफ से चेतावनी है, red alrt जारी है। हम बिल्कुल खुद भी जो है सारे माननीय मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने हर जो है जिले के जिलाधीशों से बात की, एसपी से बात की, जितने भी हमारे एचओडीज़ हैं, सेक्रेटरीज हैं, उनसे बात की और हमारे साथ भी बैठक ली है। तो हमने सबको alrt रखा हुआ है और उन्होंने निर्देश दिया है अगले 20 तारीख तक जो है सारे alrt रहेंगे, मतलब स्टैंड टू रहेंगे और जहाँ से हमें कोई भी जो भी सूचना मिले और जिस किस्म की भी वहाँ पर काम करने की ज़रूरत पड़ेगी हम वहाँ दौड़ेंगे।
सर, राहत बचाओ अभियान की क्या इस वक्त स्थिति है? कुछ ये भी सूचना आई थी कि कुछ एक स्थानों पर लोग फंसे हुए हैं, पर्यटक भी फंसे हुए हैं, क्या वो सारे निकाल लिए गए हैं या सुरक्षित हैं?
ज़्यादातर सब आप पर्यटकों की बात करते हैं, हमारे अपने लोग जो गांव में हैं वो भी फंसे हैं। हमें सभी का जो है जीवन जो है सभी का बराबर है। पर्यटकों को भी हम सुरक्षित निकालेंगे और जो हमारे लोग भी जो पास्चरों में फंसे हैं, गांव के अंदर कोई जो फंसे हैं, उन सब का ख्याल रख रहे हैं।
सर, नुकसान अब तक कितना हुआ है, सड़कों की क्या स्थिति है, पेयजल योजनाएं काफ़ी प्रभावित हुई हैं, दिक्कतें आने वाले समय में आ सकती हैं, कैसे उनको रिस्टोर किया जाएगा?
अगर नंबरों के हिसाब से देखें तो सड़कें 1400 के करीब बाधित हैं और बिजली की जो लाइनें हैं वो 4000 से ऊपर हैं और इसी तरह से अब पेयजल योजना है वो 500 से ज़्यादा है और जो मकान जो हमारे लोगों के गिरे गांव में जो बेघर हुए हैं वो भी कोई 300 से ज़्यादा आज की तारीख में है। इसी तरह से जो बाग बगीचे किसानों के खेत हैं वो कई सौ हेक्टेयर्स के अंदर है, बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है।
सर, मौतें भी काफ़ी हुई हैं, कितनी अभी तक स्थिति है? और बाकी भी हम कह सकते हैं कि जो एक बात चल रही थी कि वायुसेना की भी मदद ली जा सकती है या प्राइवेट हेलीकॉप्टर्स भी एंगेज किया जा सकते हैं, उसकी स्थिति क्या है सर?
अभी जो मौतें हुई है उसमें सड़क दुर्घटनाएं भी शामिल हैं और जो कई मलबे में दबने से या flashflood में बह जाने से हुए हैं। करीब अभी तक 60 लोग जो है इक्कीस जून से अभी तक का है आंकड़ा है। और जहाँ तक ये जो हेलीकॉप्टर्स की बात हो रही है, जब मौसम ठीक होगा और कहीं से लिफ्ट करना पड़े किसी को तो उसकी भी तैयारी है।
सर, केंद्र से भी मदद मांग रहा है himachal या ज़रूरत है himachal को लगता है कि अब इसको आपदा घोषित किया जाना चाहिए कि परिस्थितियां इस तरह की बनी हुई है प्रदेश में?
अब हमारा जो केंद्र का एनडीआरएफ है, नेशनल desaster जो, उसके लिए वहाँ हम जो है जब भी कोई इस किस्म की आपदाएं आती हैं, पूरा जो डिटेल जो मूल्यांकन करके जो नुकसान है वो हम उनको प्रेषित करते रहते हैं और केंद्र सरकार जो है हमें उसके हिसाब से जितना नुकसान है उतना तो देते नहीं है, परंतु फिर भी राहत के रूप में कुछ राशि आती है। इस बार हमारे माननीय मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने जो है अभी केंद्र के मंत्रियों से भी गुहार लगाई है कि himachal को जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है मदद दी जाए।
बिल्कुल, शिक्षा मंत्री rohit thakur भी हैं। सर, बैठक भी हुई है, स्कूल बंद है कल तक के लिए, आगे क्या उनको खोलना है या अभी इसको रिव्यू किया जाएगा स्थिति को?
हम सारी स्थिति को मॉनिटर कर रहे हैं, अगर आवश्यकता पड़ेगी तो हम इसको एक्सटेंड करेंगे। जो फिलहाल अभी दस और ग्यारह की हमने हॉलीडेज़ रखी है स्टूडेंट्स और हमारे जितने हमारे कॉलेजेस की बात है, हमारे स्कूल्स की बात है, अगर आवश्यकता पड़ेगी तो उसको हम रिव्यू करेंगे आने वाले कल, और अगर एक्सटेंड करना पड़ेगा तो एक्सटेंड किया जाएगा।
बिल्कुल, ये थे शिक्षा मंत्री rohit thakur और इनसे पहले राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी से भी हमने बातचीत की और इन्होंने कहा कि राहत बचाव कार्य चला हुआ है और अगर वायुसेना को बुलाने की भी ज़रूरत पड़े वो भी बुलाई जाएगी। केंद्र से भी मुख्यमंत्री ने बात की है और स्कूलों को लेकर शिक्षा मंत्री rohit thakur ने कहा कि कल इसको लेकर रिव्यू किया जाएगा कि क्या स्कूल खोलने हैं या फिर उन्हें जो है अभी बंद रखना है। वीडियो जर्नलिस्ट शंकर के साथ प्रदीप ठाकुर, शिमला।